हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इसके Electronics Lab YouTube चैनल के एक न्यू और फ्रेश वीडियो में। फ्रेंड्स, आज मैं बना हुई एक बहुत ही अमेजिंग प्रोजेक्ट जो कि है friends remote control on off circuit. मतलब फ्रेंड्स, आपका घर पे जो बल्ब है और आप उस बल्ब को ऑन ऑफ कर सकते हो आपका घर का जो रिमोट है, टीवी का रिमोट, उस टीवी का रिमोट से। तो फ्रेंड्स चलिए सर्किट का डेमो मैं आपको सबसे पहले एक बार दिखा देता हूँ, उसके बाद इसको कैसे बनाते हैं वो भी दिखाऊंगा। तो मैं फटाफट यहाँ पर सर्किट को ऑन कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सर्किट है इसको मैं ऑन कर दिया हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए अभी टेस्ट करके देखते हैं कि ये काम कैसे करता है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैं यहाँ पर जब भी स्विच को प्रेस कर रहा हूँ, ये जो लाइट है, ये बल्ब जो है ये ऑन ऑफ हो रहा है, बहुत ही अच्छे से ऑन ऑन ऑफ हो रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर कोई भी स्विच को प्रेस कर रहा हूँ, ये बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। और फ्रेंड्स यहाँ पर ये हंड्रेड परसेंट रियल है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको सामने दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर जो कुछ भी हो रहा है ये एकदम रियल है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से जो हमारा सर्किट है ये काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स चले इस अमेजिंग सर्किट को कैसे बनाते हैं देख लेते हैं।
फ्रेंड्स, इस सर्किट को बनाने के लिए आपको सबसे पहले ले लेना पड़ेगा एक piece C D four zero one seven I C, एक piece B C five five seven P N P transistor, एक पीस T S O P sensor. मैं यहाँ पर वन एट थ्री एट वैल्यू का सेंसर यूज़ कर रहा हूँ, आप यहाँ पर दूसरा वैल्यू का भी सेंसर यूज़ कर सकते हो। उसके बाद फिर हमें ले लेना पड़ेगा एक पीस 4.7 माइक्रोफैराड कैपेसिटर, एक पीस 1 किलो ओहम रेजिस्टर, एक पीस 100 किलो ओहम रेजिस्टर, एक पीस 4.7 किलो ओहम रेजिस्टर, एक पीस रेड कलर एलईडी। आप यहाँ पर कोई भी कलर का कोई भी एलईडी यूज़ कर सकते हो 5 वोल्ट के अंदर। एक पीस पुश स्विच ले लेना पड़ेगा हमें सर्किट को ऑन ऑफ करने के लिए। और फिर सर्किट को सप्लाई देने के लिए हमें एक पीस 3.7 वोल्ट का लिथियम आयन बैटरी ले लेना पड़ेगा। आप यहाँ पर 5 वोल्ट तक कोई भी बैटरी यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स मैं आपको सबसे पहले इसका पिन आउट बता देता हूँ। फ्रेंड्स देखिए, आईसी का एक साइड पे एक नॉच है और फ्रेंड्स इसी साइड से आपको पिन गिनना चालू करना है। यहाँ पर एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर करके आठ नंबर तक और इस तरफ से नौ नंबर से सोलह नंबर तक। मैं यहाँ पर एक इमेज अटैच कर दिया हूँ जिसको देखकर आप इसका पिन आउट देख सकते हैं यहाँ पर। तो फ्रेंड्स मैं इसको यहाँ पर उल्टा करके लगा देता हूँ क्योंकि हमें नीचे कुछ पिन को शॉर्ट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक जंपर वायर ले लिया हूँ और इस जंपर वायर के मदद से मैं यहाँ पर आईसी का फोर नंबर पिन और यहाँ पर फिफ्टीन नंबर पिन को मैं शॉर्ट कर दिया और यहाँ पर मैं इस रजिस्टर के कट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा शॉर्ट हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पर और एक जंपर वायर लेके थर्टीन नंबर पिन को और यहाँ पर एट नंबर पिन को आईसी का शॉर्ट कर दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने इसको भी शॉर्ट कर दिया। तो फ्रेंड्स अभी मैं इस आईसी को सीधा कर लेता हूँ क्योंकि हमारा नीचे का जो कनेक्शन है ये कंप्लीट हो चुका है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं इसको यहाँ पर उल्टा करके लगा दिया।
अभी फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक 100 किलो ओम का रजिस्टर ले लिया हूँ और इस 100 किलो ओम रजिस्टर का एक साइड को मैं यहाँ पर 14 नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दिया और दूसरे नंबर पिन को मैं यहाँ पर आईसी की 8 नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स मैं पर एक 4.7 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर ले लिया हूँ और इस कैपेसिटर का जो ब्लैक साइड है, ये इसका नेगेटिव साइड है। तो फ्रेंड्स इस नेगेटिव साइड को मैं यहाँ पर आईसी की 8 नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दिया और फ्रेंड्स यहाँ पर जो कैपेसिटर का पॉजिटिव साइड है, इसको मैं यहाँ पर आईसी की 14 नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक B C five five seven P N P transistor ले लिया हूँ और जिसका पिन को मैं थोड़ा ऐसा बेंड कर लिया हूँ। और फ्रेंड्स इसका पिन आउट आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, कलेक्टर, बेस और इमीटर। तो फ्रेंड्स इस जो ट्रांजिस्टर का जो हमारा कलेक्टर पिन है, कलेक्टर पिन को मैं यहाँ पर आईसी की 14 नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दे रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर इसको सोल्डर कर दिया। और फ्रेंड्स मैं यहाँ पर सोल्डर वायर के मदद से आईसी की 16 नंबर पिन के साथ ट्रांजिस्टर का इमीटर पिन को सोल्डर कर दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने इसको भी कर दिया। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर आई थोड़ा आईसी को यहाँ पर घुमा के लगा लेता हूँ ताकि मुझे सोल्डरिंग करने में आसानी हो। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर मैं एक टीएसओपी ले लिया हूँ, जिस टीएसओपी का आप पिन आउट यहाँ पर देख ही सकते हैं, आउट, जीएनडी और वीसीसी। तो फ्रेंड्स इस टीएसओपी सेंसर का जो वीसीसी पिन है, इसको मैं यहाँ पर आईसी की सिक्सटीन नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दिया। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक जंपर वायर ले लिया हूँ और इस जंपर वायर की मदद से मैं यहाँ पर टीएसओपी सेंसर की जीएनडी पिन को आईसी की जीएनडी पिन के साथ, मतलब आठ नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स इस जंपर वायर में एक कवर लगा हुआ है ताकि इस बीच में शॉर्ट ना हो जाए। तो फ्रेंड्स अभी मैं यहाँ पर एक 4.7 किलो ओम रजिस्टर ले लिया हूँ और इस 4.7 किलो ओम रजिस्टर को मैं यहाँ पर टीएसओपी सेंसर की आउट पिन के साथ और यहाँ पर B C five four five five seven transistor की बेस पिन के साथ सोल्डर कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक एलईडी ले लिया हूँ और इस एलईडी का पॉजिटिव और नेगेटिव आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो एलईडी का हमारा पॉजिटिव साइड है, इसको मैं यहाँ पर आईसी की दो नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दिया। और फ्रेंड्स जो इसका नेगेटिव साइड है, इसको मैं यहाँ पर एक वन के रजिस्टर की मदद से आईसी की एट नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर इसको कर दिया। अभी मैं यहाँ पर एट नंबर पिन के साथ इसको सोल्डर कर देता हूँ सोल्डरिंग वायर की मदद से। तो फ्रेंड्स अभी मैं यहाँ पर एक स्विच ले लिया हूँ और इस स्विच के दोनों साइड पे मैं दो वायर सोल्डर करके रखा हूँ छोटा छोटा, ताकि हमें सोल्डरिंग करने में आसानी हो। तो फ्रेंड्स एक वायर को मतलब स्विच के एक साइड को मैं यहाँ पर आईसी की सिक्सटीन नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दे रहा हूँ, जो कि हमारा बैटरी की पॉजिटिव के साथ कनेक्ट होगा, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं दूसरा एक वायर ले लिया हूँ और इस वायर को मैं यहाँ पर आईसी की एट नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दे रहा हूँ, जो कि हमारा बैटरी का नेगेटिव होगा।
तो फ्रेंड्स अभी मैं यहाँ पर थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का बैटरी ले लिया हूँ और इस बैटरी की जो पॉजिटिव साइड है इसके साथ मैं यहाँ पर स्विच से जो हमारा वायर आ रहा था उस वायर को मैं यहाँ पर सोल्डर कर दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स हमारा जो पॉजिटिव का कनेक्शन है ये कंप्लीट हो चुका है। अभी फ्रेंड्स जो हमारा आईसी की एट नंबर पिन से जो वायर आ रहा था जो कि नेगेटिव वायर था बैटरी के साथ कनेक्ट होने का, तो फ्रेंड्स इस वायर को मैं यहाँ पर बैटरी के नेगेटिव साइड के साथ सोल्डर कर दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हमारा जो पूरा सर्किट का कनेक्शन है ये कंप्लीट हो चुका है। और फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा लग रहा है दिखने में। सर्किट डायग्राम मैं इस वीडियो के अंदर ही दे दूंगा, तो इसलिए आप वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सर्किट को ऑन करके आपको दिखाता हूँ कि ये काम कैसे करता है। तो मैं इसको ऑन कर लिया, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इसको रख देता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक आईआर रिमोट ले लिया हूँ। आईआर रिमोट मतलब आप यहाँ पर टीवी वगैरह का रिमोट यूज़ कर सकते हो। ये फ्रेंड्स टीवी का ही रिमोट है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैं जब भी स्विच प्रेस कर रहा हूँ वहाँ पर हमारा जो सर्किट में लाइट है ये ग्लो कर रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं जितना बार मतलब एक ही मतलब आप यहाँ पर कोई भी स्विच को दबाओगे वहाँ पर हमारा जो लाइट है ये ऑन ऑफ होगा। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये कितना अच्छे से हमारा जो सर्किट है ये काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एक बड़ा साइज का भी एलईडी लगा के देख सकते हो, ये बहुत ही अच्छा लगेगा दिखने में तब, ठीक है। तो मैं यहाँ पर नज़दीक से आपको दिखाता हूँ, देखिए कितना अच्छे से ये काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए अभी इस सर्किट के साथ एसी एप्लीकेशन को चलाने के लिए जो सर्किट बनाना पड़ेगा उस सर्किट को बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस सर्किट को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक पीस सिक्स वोल्ट रिले ले लेना पड़ेगा, ठीक है। और फ्रेंड्स ले लेना पड़ेगा एक piece B C five four seven N P N transistor, एक पीस वन एन चार हज़ार सात डायोड, एक पीस वन किलो ओम रजिस्टर। ये सभी कंपोनेंट आपको बहुत ही सस्ते में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं रिले की दोनों साइड पे मतलब जिस तरफ दोनों साइड है आप देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, इसके साथ मैं यहाँ पर डायोड को सोल्डर कर दिया। मतलब जिस तरफ तीन पिन रहता है उस तरफ मैंने इसको सोल्डर किया है, देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत अच्छे से। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक B C five four seven transistor ले लिया हूँ और इस ट्रांजिस्टर को मैं यहाँ पर बेंड कर दिया उसका पिन को, और इस ट्रांजिस्टर का जो कलेक्टर पिन है इसको मैं यहाँ पर डायोड की पॉजिटिव साइड के साथ सोल्डर कर दे रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पर सर्किट को ले लिया हूँ और सर्किट का फ्रेंड्स जो हमारा ग्राउंड पिन है मतलब जो आठ नंबर पिन है जिसके साथ हमने बैटरी का नेगेटिव सर्किट मतलब नेगेटिव को कनेक्ट किया था, देख ही सकते हैं फ्रेंड्स जो वायर हमने कनेक्ट किया था उसको फ्रेंड्स मैं यहाँ पर सोल्डर कर रहा हूँ हमारा ट्रांजिस्टर की इमीटर पिन के साथ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको जल्दी से कर देता हूँ, देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने इसको कर दिया। अभी फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक वन के का रजिस्टर ले लिया हूँ और इस वन के का रजिस्टर की मदद से मैं यहाँ पर ट्रांजिस्टर की बेस पिन के साथ इसको सोल्डर कर दिया।
और फ्रेंड्स वन के रजिस्टर का अपोजिट साइड को मैं यहाँ पर हमारा जो आईसी है, आईसी की दो नंबर पिन के साथ सोल्डर कर दिया, मतलब आउटपुट पिन पे। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक छोटा सा जंपर वायर ले लिया हूँ और इस जंपर वायर की मदद से मैं यहाँ पर आईसी की सिक्सटीन नंबर पिन से आ, हमारा रिले का जो मतलब जहाँ पर हमने डायोड को नेगेटिव लगाया था वहाँ पर मैंने इसको सोल्डर कर दिया। तो फ्रेंड्स हमारा जो पूरा सर्किट का कनेक्शन है रिले का, ये कंप्लीट हो चुका है। अभी फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एसी एप्लीकेशन के लिए एक होल्डर ले लेना पड़ेगा। होल्डर के साथ फ्रेंड्स मैं यहाँ पर वायर लगा के रखा हूँ, आप देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, तो आप भी ऐसा कर लेना। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा बड़ा ही वायर ले लिया हूँ। और फ्रेंड्स इसके साथ मैं एक प्लग भी लगा के रखा हूँ ताकि हम इसको एक्सटेंशन बोर्ड पे लगा के आपको दिखा सके। तो फ्रेंड्स अभी मैं यहाँ पर होल्डर के थोड़ा ऊपर जो वायर है देख सकते हैं फ्रेंड्स, ज़्यादा ऊपर नहीं, मतलब थोड़ा ऊपर ही मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ, आप जितना मतलब बड़ा कर सकते कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसमें। तो फ्रेंड्स मैं एक साइड के वायर को कट कर दिया और फ्रेंड्स ये कुछ ऐसा दिख रहा है, आप देखिए ये कुछ ऐसा दिख रहा है। तो फ्रेंड्स अभी इन दोनों वायर को हमें रिले के साथ सोल्डर करना है, इन दोनों वायर को, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक वायर को ले लिया हूँ और इस एक वायर को मैं यहाँ पर सोल्डर कर रहा हूँ रिले की एक साइड पे, यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स सर्किट डायग्राम के अंदर आपको इतना अच्छे से सब कुछ दिखाया गया है कि उसको देखकर मतलब एक बच्चा भी इसको बना सकते हैं बहुत ईजिली। और फ्रेंड्स सर्किट डायग्राम इस वीडियो के अंदर ही है, तो आप वीडियो को पूरा वॉच करते रहिए, आपको बहुत ईजिली सर्किट डायग्राम मिल जाएगा और उसको स्क्रीनशॉट मार के आप मतलब घर बैठे बहुत ईजिली इसको बना सकते हो और बहुत ही मज़ा ले सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एसी वायर का जो कनेक्शन है ये भी कंप्लीट हमारा हो चुका है, ठीक है।
तो फ्रेंड्स अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा पूरा सर्किट का कनेक्शन है ये कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स चलिए अभी सर्किट को टेस्ट करके देखते हैं कि ये काम करता भी है या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स इसको टेस्ट करने के लिए मैं यहाँ पर सबसे पहले एक बल्ब ले लिया हूँ जो कि एसी बल्ब है, और इसको फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इस सर्किट के साथ लगा देता हूँ, मतलब इस होल्डर के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये अभी यहाँ पर लग चुका है। अभी फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया हूँ और इस एक्सटेंशन बोर्ड को मैं यहाँ पर इसको रख के यहाँ पर इसके ऊपर मैं प्लग को लगा दिया। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पर जो एसी का भी कनेक्शन है ये कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स चलिए इस सर्किट को ऑन करते हैं। तो मैं यहाँ पर सर्किट को ऑन कर दिया। तो अभी ये सर्किट जो है ये ऑन हो चुका है, लेकिन अभी तक यहाँ पर सप्लाई नहीं आया है क्योंकि हमने यहाँ पर अभी स्विच को ऑन नहीं किया। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इस स्विच को भी ऑन कर दिया। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स जो हमारा जो पूरा सर्किट है ये अभी ऑन हो चुका है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मेरा हाथ में एक रिमोट है। तो फ्रेंड्स जो कि मैं आपको पहले ही बताया कि आप यहाँ पर इस सर्किट को चलाने के लिए कोई भी तरह का रिमोट यूज़ कर सकते हो, सिर्फ उसमें आईआर का जो कनेक्शन है ये रहना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एसी फ्री एसी का सॉरी फ्रिज का नहीं, फ्रिज का तो रिमोट नहीं होता है।
तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एसी का, होम थिएटर का या फिर चिप मशीन किसी का भी रिमोट यूज़ कर सकते हो। सिर्फ वहाँ पर आपको सिर्फ एक चीज़ देख लेना है कि उसमें ये I R L E D use किया गया है या फिर नहीं, ठीक है। मतलब I R use L E D use किया गया है, ऐसा आप कोई भी रिमोट यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स चलिए इस सर्किट का भी ऑन ऑफ करके देखते हैं कि ये काम करता है या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मैं जब भी यहाँ पर स्विच को प्रेस किया ये लाइट जो है ये ऑन हो चुका है और फिर से प्रेस करने के बाद ये जो लाइट है ये ऑफ हो चुका है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना अच्छे से काम कर रहा है। फ्रेंड्स आप यहाँ पर कोई भी स्विच को दबा सकते हो, ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। यहाँ पर कोई भी स्विच को आप दबाओ ये काम करेगा। अगर फ्रेंड्स आपके पास एम आई का रिमोट, एम आई का जो मोबाइल है, उस मोबाइल से भी आप इसको कंट्रोल कर सकते हो, क्योंकि उसके अंदर इनबिल्ट जो रिमोट रहता है टीवी का। फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इस सर्किट को थोड़ा दूर कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। मैं थोड़ा इधर कर दिया। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये कितना अच्छे से काम कभी कर रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं यहाँ पर कुछ भी फेक नहीं कर रहा, जो कि जो कुछ हो रहा है आपके सामने ही हो रहा है। ये बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पर कोई भी रिमोट से ये स्विच से काम करेगा। ये स्विच खराब है क्योंकि ये रिमोट बहुत पुराना हो चुका है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स यहाँ पर हमने जो कैपेसिटर लगाया है इसके कारण जो यहाँ पर रिस्पॉन्स का टाइम है थोड़ा ज़्यादा है, मतलब थोड़ा ज़्यादा ले रहा है। मतलब एक बार स्विच प्रेस कर रहा हूँ, देखिए अभी मैं प्रेस करूँगा तो ये ऑफ नहीं होगा। ये मतलब दो एक सेकंड के बाद ऑफ होता है। देखिए फ्रेंड्स अभी मैं इसको प्रेस किया ऑफ हो गया और प्रेस किया ऑन हो गया। अभी थोड़ा रुक गया, उसके बाद प्रेस किया तो ये ऑन हो जा रहा है, ऑफ हो रहा है। मतलब थोड़ा टाइम लेता है बीच में, ठीक है। मतलब ये एकदम मतलब स्मूथ नहीं काम करता है, थोड़ा टाइम लेता है, दो एक सेकंड। आप अगर यहाँ पर जो कैपेसिटर हमने यूज़ किया है इस कैपेसिटर का अगर वैल्यू आप कम कर दोगे तो फ्रेंड्स ये जो प्रॉब्लम है ये हट जाएगा, ठीक है। आप अगर ज़्यादा टाइम चाहते हो तो ज़्यादा वैल्यू का कैपेसिटर यूज़ कीजिए, और अगर आप चाहते हो कि इससे भी मतलब स्मूथली काम करे तो आप यहाँ पर क्या कीजिए कि ये जो कैपेसिटर है इस कैपेसिटर का वैल्यू कम कर दीजिए, जैसे कि वन माइक्रोफैराड ऐसा लगा दीजिए, तो आपका जो मतलब ये टाइम है ये बहुत कम हो जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एसी एप्लीकेशन का मतलब एसी यहाँ पर सप्लाई है, तो जिसके कारण आपको बहुत ही सेफ्टी के साथ सब कुछ करना है। क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर आप मतलब अगर मैं टेस्टर से अभी इसको ऑफ कर दिया, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अभी यहाँ पर एसी कनेक्शन आ रहा है, पता नहीं आपको दिख रहा होगा या फिर नहीं, देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर ये रेड एलईडी ग्लो कर रहा है। यहाँ पर फ्रेंड्स एसी सप्लाई आ रहा है, जिसके कारण यहाँ पर बहुत ही ये रिस्की हो जाता है। तो इसके कारण आप यहाँ पर कभी मतलब टच नहीं करना। और अगर आपको इसको इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में थोड़ा भी नॉलेज नहीं है तो आप ऐसा कभी नहीं ट्राई करना घर में, ठीक है। आप सिर्फ इस सर्किट को बनाओ और यहाँ पर इस एलईडी की जगह आप यहाँ पर बड़ा एलईडी यूज़ कर सकते हो, ऐसा बड़ा वाला एलईडी लगा दे सकते हो तो, और इसको आप मतलब रिमोट की मदद से ऑन ऑफ कर सकते हो। लेकिन आप ऐसा एसी सप्लाई के साथ मतलब ट्राई करने का मतलब कोशिश नहीं करना, ठीक है।
तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या ही बोल सकते हैं आपको, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी वाले आइकन को दबाना मत भूलना, ताकि आपको मतलब हमने जो भी कोई भी वीडियो अपलोड करे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।